ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड PHP में अब हम बात करेंगे interface की, ठीक है। तो हम लोगों ने इससे पहले देखा था कि इनहेरिटेंस कैसे काम करता। तो इनहेरिटेंस में हमारे पास में क्लास ए थी, ये क्लास ए है और क्लास बी है। हम लोगों ने इनहेरिटेंस के माध्यम से क्लास ए के सारे मेथड और प्रॉपर्टी को क्लास बी में एक्सेस किया था, ठीक है। अब अगर मान लीजिए हमारे पास में एक और क्लास होती जिसको हम लोग क्लास सी बोल रहे थे, और अगर हमको क्लास ए को इनहेरिट करना है क्लास बी और क्लास सी में, यानी कि मल्टीपल इनहेरिटेंस करना है, तो ये इस काम को करने के लिए ये इनहेरिटेंस से पॉसिबल नहीं है, इसके लिए interface का हमको यूज करना होता है। तो देखिए कुछ इस तरीके का सीन है, क्लास वन है हमारे पास में और क्लास वन के बाद में ये क्लास बी है, क्लास ए है, क्लास बी है और क्लास सी है, और ये तीनों क्लास और एक क्लास हमारे पास में क्लास डी है, ठीक है। अभी क्लास डी क्लास ए को इनहेरिट कर रही है, क्लास बी को इनहेरिट कर रही है और क्लास सी को इनहेरिट कर रही है। तो ये इनहेरिटेंस से पॉसिबल नहीं, इसके लिए हमको interface का यूज करना होगा। तो interface हम लोग कैसे बनाते हैं, तो देखिए हमको क्लास हमको क्लास ए को interface में कन्वर्ट करना होगा, क्लास बी को interface में कन्वर्ट करना होगा और क्लास सी को interface में कन्वर्ट करना होगा। अच्छा, अब interface और क्लास में कुछ अंतर है। interface में हम लोग जब बनाते हैं तो देखिए interface में प्रॉपर्टीज नहीं होती और interface में मेथड होते हैं, है ना। interface में प्रॉपर्टीज नहीं होती, मेथड होते हैं और एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं। हम लोगों ने एब्स्ट्रैक्ट क्लास देखी थी, उसमें हम लोगों ने एब्स्ट्रैक्ट मेथड बनाए थे। तो हम लोग जब भी interface बनाएंगे तो उसमें हमको एब्स्ट्रैक्ट मेथड बनाना पड़ेगा और उसमें प्रॉपर्टीज नहीं होती है। तो जैसे इसका एग्जाम्पल क्या है, देखिए interface बनाने के लिए हमको यहाँ पर एक कीवर्ड यूज करना पड़ेगा जिसको हम बोलेंगे interface. तो जैसे यहाँ पर मैंने interface ए बनाया, अब यहाँ पे फंक्शन शो बनाया। एक और खास बात है कि interface में जितने भी फंक्शन बनते हैं वो पब्लिक होते हैं, तो इसके आगे कोई भी एक्सेस स्पेसिफायर लगाने की जरूरत नहीं होती है। तो इसको फंक्शन शो मैंने डायरेक्ट बना दिया। यहाँ पर मैं सिर्फ फंक्शन को डिक्लेयर करूंगा, इसकी जो बॉडी है वो हम लोग क्लास के अंदर लिखेंगे, ठीक है। तो interface बनाने के लिए पहला पॉइंट है कि इसको interface कीवर्ड लगाना पड़ेगा। यहाँ पर कोई भी एक्सेस स्पेसिफायर नहीं आएगा क्योंकि ये मेथड पब्लिक होता है बाय डिफॉल्ट, ठीक है।
इसी तरीके से मैंने दूसरा interface बनाया और इसी तरीके से मैंने तीसरा interface भी यहाँ बना दिया। अब इन तीनों interface को मेरे को एक class में यूज करना है, तो मैंने क्लास डी बनाई और यहाँ पर implements A comma B comma C, यानी तीनों interface को मैं इंप्लीमेंट कर रहा हूँ। और यहाँ पर मैंने चूंकि तीनों interface को इंप्लीमेंट किया है तो मुझे इन तीनों interface की फंक्शन बॉडी डिफाइन करनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पब्लिक फंक्शन शो और पब्लिक फंक्शन डिस्प्ले और पब्लिक फंक्शन सम, ये इस तरीके से मेरे को नहीं तो आ जाएगी एरर। ठीक है, interface का ऑब्जेक्ट नहीं बनता, जिस तरीके से एब्स्ट्रैक्ट class का ऑब्जेक्ट नहीं बनता था उसी तरीके से interface का ऑब्जेक्ट नहीं बनता है। Interface को यूज करने के लिए हम लोगों को ड्राइव class बनानी पड़ती है। यहाँ पर जो है वो क्लास डी जो मैंने बनाई है वो एक ड्राइव class बनाई। तो कितनी बातें हो गई जो ध्यान रखनी है हमको interface बनाते समय। सबसे पहले तो फर्स्ट बात कि यहाँ पर interface जो है वो interface कीवर्ड के साथ स्टार्ट होगा। दूसरी कि यहाँ पर केवल डिक्लेयर करना है, फंक्शन को डिफाइन नहीं करना है। थर्ड बात, यहाँ पर जो फंक्शन होगा उसका हम ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। ठीक है, जिस तरीके से ये ऑब्जेक्ट बना है तो हम लोग यहाँ पर interface का ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। और लास्ट बात जो फोर्थ पॉइंट है वो ये है कि class, अ, हमको बनानी पड़ेगी, interface को यूज करने के लिए हमको एक ड्राइव class बनानी पड़ेगी। अब आता है कि interface और एब्स्ट्रैक्ट class दोनों में कुछ सिमिलरिटी भी है और कुछ अंतर भी है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि interface और एब्स्ट्रैक्ट class में क्या अंतर है। तो interface के अंदर प्रॉपर्टी नहीं होती, हमने इस बात को देखा था कि interface के अंदर जो है वो प्रॉपर्टी नहीं होती है। ये देखिए प्रॉपर्टी नहीं होती interface के अंदर, interface के अंदर केवल मेथड होते हैं। ठीक है, तो interface के अंदर जो है वो केवल मेथड होते हैं। All interface must be public, है ना। Interface के अंदर जितने भी मेथड बनेंगे वो पब्लिक बनेंगे, लेकिन एब्स्ट्रैक्ट class के अंदर पब्लिक भी हो सकते हैं और प्रोटेक्टेड भी हो सकते हैं। Interface, एक से ज्यादा interface को सेम टाइम में हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं और interface can only contain abstract method. Abstract class में दूसरे मेथड भी हो सकते हैं, लेकिन interface के अंदर केवल एब्स्ट्रैक्ट मेथड हो गए, यानी ऐसे मेथड जिनकी बॉडी नहीं होती, केवल फंक्शन को डिक्लेयर करना होता। अब ये हम लोग इस एग्जाम्पल को करते हैं, तो हम लोग चलते हैं ये P H P dot net पे और यहाँ पर हम लोग एक interface बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक interface बनाता हूँ। तो जिसे मैंने यहाँ पर लिखा interface, और मान लीजिए मैंने ए नाम से एक interface बना लिया और इस ए interface के अंदर मैंने एक फंक्शन बनाया और इस फंक्शन को नाम दिया मैंने शो। ये फंक्शन हो गया, इसको केवल डिक्लेयर करना। इसी तरीके से मैं बी और सी, ठीक है, ये बी interface बन गया और इसको मैं interface बी कर देता हूँ और इसको मैं interface सी कर देता हूँ। यहाँ पर मैं जो है वो शो की बजाय डिस्प्ले कॉल कर देता हूँ और यहाँ पर मैं सम को कॉल कर देता हूँ। ठीक है, ये interface बन गया मेरा। अब मुझे बनानी है class, तो मैं बनाता हूँ क्लास डी। ये मैंने क्लास डी बनाई जो कि क्या करेगी, इंप्लीमेंट करेगी। क्लास डी में बनाने के लिए जा रहा हूँ जो कि इम्प्ली इम्प्लीमेंट्स किसको करेगी, A comma B comma C, तीनों को इंप्लीमेंट करेगी ये मेरी जो class है वो। लेकिन इसके अंदर मुझे बनाना पड़ेगा फंक्शन, जो फंक्शन मैंने बनाया था। तो मैं लिखता हूँ पब्लिक, तो मैंने पब्लिक लिखा, पब्लिक के बाद में मैंने लिखा फंक्शन, पब्लिक, पब्लिक के बाद में मैंने क्या लिखा फंक्शन, और कौन सा फंक्शन बनाना है, शो फंक्शन बनाना है। तो मैं पब्लिक और यहाँ पर शो फंक्शन लिख देता हूँ और यहाँ पर मैं इको करवा देता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ इको और यहाँ पर लिख देता हूँ शो। ठीक है, उसी तरीके से मेरे को दो फंक्शन और बनाने हैं, तो मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ जाता हूँ, ये पब्लिक फंक्शन शो मैंने बनाया था, यहाँ मैं डिस्प्ले बना देता हूँ, तो ये डिस्प्ले हो गया। यहाँ पर मैं डिस्प्ले कर देता हूँ और इसी तरीके से सम बना देता हूँ, तो यहाँ पर मैं पब्लिक फंक्शन सम और यहाँ पर सम कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक interface बनाया है, फॉन्ट साइज थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। ठीक है, अभी interface बन गया यहाँ पर, और तीन interface बनाए हैं और एक ड्राइव class बनाई है, और इन ड्राइव class में इन तीन interface को मैंने क्या किया है, इंप्लीमेंट किया है। अब मुझे बनाना पड़ेगा ऑब्जेक्ट, तो मैं dollar O B J is equal to new, और मेरे पास क्लास डी है, इसका मैं बना दूंगा ऑब्जेक्ट, और यहाँ पर मैं डॉलर ओ बी जे एरो यहाँ पर कॉल करता हूँ शो, शो एक फंक्शन है, फिर मैं डॉलर ओ बी जे एरो यहाँ पर मैं कॉल कर लेता हूँ डिस्प्ले को। ठीक है, तो ये डिस्प्ले को कॉल कर लिया मैंने, और डॉलर ओ बी जे एरो यहाँ पर मैं कॉल कर लेता हूँ सम। अब इस कोड को हम लोग रन करते हैं, तो मैं थोड़ा सा फॉन्ट साइज कम कर देता हूँ। तो देखिए ये तीनों यहाँ पर आ रहा है। अभी मैं एक काम और कर देता हूँ, इनके बीच में एक बी आर टैग लगा देता हूँ ताकि आउटपुट प्रॉपर दिखे। तो यहाँ पर मैंने बी आर टैग लगा दिया, यहाँ पर भी मैं क्या करता हूँ बी आर टैग लगा देता हूँ, डिस्प्ले और सम के बीच में भी मैं बी आर टैग लगा देता हूँ। देन यहाँ पर मैं दोबारा से कोड को रन करता हूँ, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर शो, डिस्प्ले और सम तीनों फंक्शन का जो आउटपुट है वो आ रहा है। तो interface हमको क्या करता है, मतलब एक अल्टरनेट तरीका है कि अगर हमको मल्टीपल इनहेरिटेंस चाहिए, एक class की प्रॉपर्टीज को दूसरी class में एक्सेस करना है और उसको मल्टीपल फॉर्मेट में करना है, मान लीजिए आपके पास में एक क्लास डी है और एक क्लास ए है, बी है और सी है, आप चाहते हैं क्लास डी के अंदर ए बी सी तीनों क्लास की प्रॉपर्टी आ जाए, तो वो डायरेक्ट पॉसिबल नहीं है, लेकिन हाँ interface के थ्रू, interface के थ्रू हम लोग इसको कर सकते हैं। interface बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। पी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड PHP के जितने भी फ्रेमवर्क है, चाहे आप ड्रुपल ले लो चाहे लारावेल ले लो, जितने भी फ्रेमवर्क है वहाँ पे interface का बहुत ज्यादा यूज होता है और interface का जो यूज है वो मल्टीपल इनहेरिटेंस को अचीव करने के लिए किया जाता है PHP के अंदर।